प्रिय विद्यार्थियों, मैं सुनील भावसार Navankur Vidyapeeth डिजी लेसन में आपका बहुत बहुत स्वागत करता हूँ। विद्यार्थियों, पिछले वीडियो में हमने भाग एक विनय के पद का अध्ययन किया था। आज हम भक्ति धारा के अंतर्गत भाग दो स्तुति खंड का अध्ययन करेंगे। इस पाठ के रचयिता मलक मलिक मोहम्मद जायसी हैं, जिनका जन्म सन चौदह सौ बानवे ईस्वी में जायस नामक ग्राम में हुआ था। जायसी भक्ति काल की निर्गुण प्रेम मार्गी शाखा के प्रतिनिधि कवि हैं। ये सूफी कवि हैं। प्रस्तुत कविता पद्मावत महाकाव्य से अवतरित है। कवि जायसी ने पद्मावत महाकाव्य की रचना के प्रारंभ में ईश्वर का स्मरण श्रद्धा भाव से किया है। उसी अंश को यहाँ स्तुति खंड नाम दिया गया है। प्रारंभ। शबरों आदि एक करतारू, जेह जीव दीन कीन संसारू, कीन्हिस प्रथम ज्योति परगासु, कीन्हिस तेई प्रीति कवितासु। संदर्भ। प्रस्तुत काव्य पंक्तियाँ या छंद हमारी पाठ्य पुस्तक हिंदी विशिष्ट नवनीत के पाठ एक भक्ति धारा के अंतर्गत स्तुति खंड से अवतरित है। इसके रचयिता श्री मलिक मोहम्मद जायसी हैं। प्रसंग। इन काव्य पंक्तियों में कवि जायसी ग्रंथ की रचना के आरंभ में ईश्वर का स्मरण भक्तिभाव के साथ कर रहे हैं। व्याख्या। कवि जायसी कहते हैं, शबरों शबरों माने स्मरण करना, आदि आदि माने प्रारंभ में, एक माने एक ईश्वर, करतारू करतारू माने करतार करतार यानी भगवान, जेह माने जिसने, जीव माने जीवन, दीन माने दिया, कीन माने की, संसारू संसारू यानी संसार की उत्पत्ति, यानी मलिक मोहम्मद जायसी कहते हैं, ग्रंथ की रचना के प्रारंभ में सबसे पहले मैं उस ईश्वर का स्मरण करता हूँ जिसने जीवन देकर संसार की उत्पत्ति की। कीन्हिस प्रथम ज्योति परगासु, कीन्हिस मन किया प्रथम यानी सबसे पहले, ज्योति माने ज्योति को, परगासु माने प्रगट, जिसने सबसे पहले ज्योति को प्रकट किया। कीन्हिस ते ही प्रीति कवितासु, उसी ईश्वर ने कीन्हिस मन किया, ते ही माने उसी ने, प्रीति माने प्रेम, कवितासु माने कवियों के मन में कविता के प्रति, यानी उसी ईश्वर ने ज्योति को प्रकट किया और ईश्वर ने कवियों के मन में कविता के प्रति प्रेम प्रकट किया। कीनिस अगन पवन जल खेहा, कीनिस माने प्रकट किया, अग्नि माने अग्नि, पवन माने हवा, जल माने पानी, खेहा माने मिट्टी। ईश्वर ने अग्नि, पवन, जल और मिट्टी आदि तत्वों को प्रकट किया। कीनिस बहुतई रंग उरेहा, कीनिस माने किया, बहुतई माने बहुतेरे, रंग माने रंग बिरंगे, उरेहा माने चित्रकारी, और उसी ईश्वर ने रंग बिरंगी चित्रकारी प्रकट की, यानी कई अनेक रंगों की वस्तुएं बनाई। कीनिस धरती स्वर्ग पतारू, कीनिस वरण वरण अवतारू। उसी ईश्वर ने कीनिस माने किया धरती यानी धरती, सरग माने स्वर्ग, पतारू माने पाताल लोक। ईश्वर ने तीनों लोकों की रचना की, धरती लोक, स्वर्ग लोक, पाताल लोक। इन तीनों लोकों की रचना जायसी के अनुसार ईश्वर ने की। कीनिस वरण वरण अवतारू, कीनिस माने प्रकट किए, वरण वरण माने वर्ण वर्ण के अनेक रंगों के, अवतारू अवतारू माने योनियों के जीव। उसी ईश्वर ने अनेक योनियों में जीवों की उत्पत्ति की। कीनिस सात दीप ब्रह्मंडा, कीनिस माने प्रकट किया, सात दीप माने सात दीपों को, ब्रह्मंडा ब्रह्मांड में, संपूर्ण ब्रह्मांड में ईश्वर ने सात दीपों का निर्माण किया। कीनिस भुवन चौदह खंडा, और उसने सारे ब्रह्मांड को चौदह खंडों में बांट दिया।
कीनिस दिन दिन अर शशि राती। जायसी कहते हैं कीनिस माने प्रकट किया, दिन दिन के लिए, दिन अर दिन अर माने दिनकर, दिनकर यानी सूर्य, शशि माने चंद्रमा, राती माने रात के लिए। ईश्वर ने दिन के लिए सूरज और रात्रि के लिए चंद्रमा बनाया। कीनिस नखत तराइन पाती, नखत माने नक्षत्र, तराइन माने तारागणों की, पांति माने पंक्ति। ईश्वर ने नक्षत्र और तारागणों की पंक्ति को प्रकट किया। कीनिस धूप शिव और छाहा, कीनिस माने प्रकट किया, धूप माने धूप, शिव माने शीत और छाहा माने छाया। ईश्वर ने धूप, शीत और छाया को बनाया। कीनिस मेघ विजू तेई माहा, कीनिस माने प्रकट किया, मेघ माने बादलों को, विजू माने बिजलियां, तेई माने उसके बीच में माहा। और ईश्वर ने मेघों को बनाया और मेघों के बीच में बिजली को प्रकट किया। अब दोहा है, कीन सबई अस जा करे दूसरही छाज न काऊ, पहले ही ते एक नाऊ लई कथा कहो अब गाऊ। जायसी श्रद्धा के साथ ईश्वर का स्मरण करते हुए कहते हैं, कीन सबई अस जाकर, कीन माने प्रकट किया, सबई माने सब, अस जाकर जिसने दूसरे ही छाज ना काऊ, दूसरे ही माने दूसरा कोई, छाज माने शोभायमान, ना माने नहीं है, काऊ माने कोई, उस ईश्वर के समान दूसरा कोई शोभायमान नहीं है। पहले ही ते एक नाऊ लही, पहले ही माने सबसे पहले, तेइक माने उसी को, नाऊ माने नवाकर, सिर नवाकर, उसी को पहले सिर नवाकर प्रणाम करता हूँ। कथा कहो अवगाहु, कथा माने आगे की कथा कहो कहता हूँ, अवगाहु अवगाहन करता हूँ। सबसे पहले उसी ईश्वर को सिर नवाता हूँ और अब आगे की कथा का अवगाहन करता हूँ। इस प्रकार इन काव्य पंक्तियों में शांत रस का विवेचन है, चौपाई और दोहा छंद है, अवधि भाषा का प्रयोग किया गया है, वर्णनात्मक शैली है। दूसरा, कीनिस है समुद्र अपारा, कीनिस मेरू की किंद पहारा।
संदर्भ पूर्व की तरह प्रसंग प्रस्तुत काव्य पंक्तियों में कवि जायसी ने ईश्वर द्वारा निर्मित सृष्टि का वर्णन किया है। कवि जायसी कहते हैं, कीनिस मन किया हैब समुद्र अपारा। ईश्वर ने विशाल समुद्रों का निर्माण किया। कीनिस मेरु खिकिंद पहारा। कीनिस मन किया, मेरु मन मेरुगिरी पर्वत, खिकिंद माने किष्किंदा पहाड़ माने पर्वत। ईश्वर ने मेरुगिरी पर्वत और किष्किंदा पर्वत का निर्माण किया। कीनिस नदी नार और झारा। कीनिस माने प्रकट किया, नदी माने नदियाँ, नार माने नाले और झारा यानी झरने। ईश्वर ने नदियाँ, नाले और झरनों को प्रकट किया। कीनिस मगर मछम बहु वर्णा, और जल में रहने के लिए मगर मछम माने मछलियाँ, बहु वर्णा अनेक प्रकार की। तो ईश्वर ने जल में रहने के लिए मगरमच्छ, मछलियाँ और अनेक रंग के दूसरे जंतु बनाए। कीनिस सीप मोती बहु भरे, कीनिस बहुतई नग निर्मरे। कीनिस माने प्रकट किया, सीप माने सीप, मोती बहु भरे, मोती से भरे हुए। ईश्वर ने जल में मोती से भरे हुए सीपों को बनाया। कीनिस बहुतई नग निर्मरे, और उसी ईश्वर ने बहुतई माने बहुत सारे नग माने रत्न, निर्मरे माने निर्मल, उसी ईश्वर ने अनेक सुंदर रत्नों का निर्माण भी किया। कीनिस वन खंड और जरी मूरी। कीनिस माने प्रकट किया, वन खंड माने वन, ईश्वर ने वन बनाए, औ जरी मूरी, और उन वनों में अनेक प्रकार की औ माने औषधियाँ, जरी मूरी माने जड़ और मूल को पैदा किया, प्रकट किया। कीनिस तरवर तार खजूरी, ईश्वर ने तरीवर माने वृक्ष, तार माने ताड़, खजूरी माने खजूर जैसे, उसी ईश्वर ने ताड़ और खजूर जैसे विशाल वृक्षों की उत्पत्ति की। कीनिस साहुज आरन रही, कीनिस माने किए, साउज माने जानवर, आरन माने जंगलों में, रही माने रहने के लिए, ईश्वर ने जंगल में रहने के लिए जानवर प्रकट किए। कीनिस पंख उड़ई जहाँ चाही, ईश्वर ने पंख दिए पक्षियों को जिससे वे इच्छा के अनुसार उड़ते हैं। कीनिस वर्ण सेत और श्यामा, कीनिस माने प्रकट किया, वर्ण माने रंग, सेत माने सफेद, और श्यामा और काला रंग। ईश्वर ने श्वेत और काला रंग बनाया। कीनिस भूख नींद विश्रामा, ईश्वर ने प्राणियों के विश्राम के लिए भूख और नींद बनाई। कीनिस पान फूल बहु भोगु, ईश्वर ने मनुष्यों को खाने के लिए पान, फल, फूल और बहुत सी चीज़ों का निर्माण किया। कीनिस बहु औषध बहु रोगु, कीनिस माने बनाए, बहु बहुत सारी, औषध माने औषधियाँ, बहु रोगु और बहुत सारे रोग बनाए। ईश्वर ने एक तरफ बहुत से रोग उत्पन्न किए तो दूसरी तरफ उन रोगों को ठीक करने के लिए अनेक प्रकार की औषधियाँ भी प्रकट की। अब दोहा, निमिख ना लाग कर ओही सबई कीन पल एक, गगन अंतरिक राखा बाज खंब बिनु टेक। यहाँ जायसी कहते हैं निमिख माने निमित्त मात्र का समय, ना लाग कर नहीं लगा ये सब करने में, ओही उसको सबई कीन पल एक, इस सारी सृष्टि का निर्माण उसने एक पल भर में कर दिया। गगन अंतरिक्ष राखा, और सबसे बड़े आश्चर्य की बात है कि आकाश को अंतरिक्ष में स्थापित कर दिया। बाज खंब बिनु टेक, किसी बिना खंबे या आधार के आकाश को ऊपर स्थिर कर दिया। तो जायसी कहते हैं कि उस ईश्वर को इस सारी सृष्टि का निर्माण करने में क्षण मात्र का समय भी नहीं लगा, पल भर में उसने पूरी सृष्टि का निर्माण कर दिया। और सबसे आश्चर्य की बात यह है कि आकाश को अंतरिक्ष में बिना किसी खंबे या सहारे के स्थापित कर दिया। तीसरा, कीनिस मानुस देश बड़ाई, कीनिस अन्न भुगति तेई पाई। प्रसंग, प्रस्तुत काव्य पंक्तियों में या चौपाइयों में कवि जायसी ने ईश्वर द्वारा बनाई गई सृष्टि का चित्रण किया है। कवि जायसी कहते हैं कीनिस मानुस दिहिस बड़ाई, कीनिस माने की, मानुस माने मनुष्यों को, देश माने दी, बड़ाई माने बड़प्पन, उसी ने मनुष्यों को बड़प्पन दिया। कीनिस अन्न भुगति तेई पाई, कीनिस माने प्रकट किया, अन्न माने अनाज, भुगति माने संतुष्टि के लिए, भोग करने के लिए, तेई उसको उसने अन्न बनाए जिनको पाकर मनुष्य संतुष्ट होता है, उसकी भूख मिटती है। कीनिस राजा भुंजई राजू, कीनिस माने किया, राजा माने राजाओं के भुंजई माने उपभोग करने के लिए, राजू माने राज, उसने राजाओं को उपभोग करने के लिए राज बनाए। कीनिस हस्ती गोर तिन साजू, कीनिस मन किया, हस्ती माने हाथी, घोर माने घोड़े, तिन उन राजाओं के लिए साजू माने सामान, और उसने उन राजाओं के लिए हाथी, घोड़ा और अन्य साज सामान का निर्माण किया। कीनिस तिनके बहुत बैरासू, कीनिस माने किया, तिनके मन उनमें किसी को बहुत बैरासू माने वैभवशाली, किसी किसी को ईश्वर ने बहुत ऐश्वर और वैभव दिया। कीनिस कोई ठाकुर कोई दासू, किसी को उसने ठाकुर यानी मालिक बनाया, कोई दासू तो किसी को मालिक का नौकर यानी दास बना दिया। यानी ईश्वर ने एक तरफ वैभवशाली मनुष्यों का निर्माण किया तो दूसरी ओर किसी को ठाकुर बना दिया, किसी को दास बना दिया। कीनिस दरब गरब जेई होई, कीनिस लोभ अघाय न कोई। कीनिस मन किया दरब मन द्रव, रुपया पैसा मुद्रा, गरब जेई होई, गरब मन गर्व घमंड जेई होई, जिसको पाकर होता है। उसने मनुष्यों के लिए द्रव्य बनाया, मुद्रा बनाई और अधिक धनवान होकर मनुष्य घमंड करता है। कीनिस लोभ अघाय न कोई, कीनिस मन किया लोभ माने लोभ या लालच, अघाय न कोई, संतुष्टि नहीं होती किसी की। यानी एक तरफ ईश्वर ने द्रव्य बनाया तो दूसरी तरफ लोभ बनाया। अधिक धन प्राप्त करके भी किसी किसी के मन में संतुष्टि नहीं होती। कीनिस जियन सदा सब चाहा, कीनिस मीच न कोई राहा। कीनिस जियन, जियन माने जीवन, सदा सब चाहा, सदा यानी हमेशा सब चाहा, सब चाहते हैं। उसने जीवन बनाया जिसको हमेशा सभी लोग चाहते हैं। कीनिस मीच ना कोई राहा, कीनिस माने किया, मीच माने मृत्यु, ना कोई रहा, जिससे कोई बच नहीं पाता। यानी एक तरफ ईश्वर ने मनुष्यों के लिए जीवन बनाया और सब लंबा जीवन चाहते हैं, तो दूसरी तरफ उसने मौत बनाई जिससे कोई बच नहीं पाता। कीनिस सुख और को आनंदु, कीनिस दुख चिंता और दंदु। कीनिस मन किया सुख मन सुखी और को मन किसी को आनंदु मन आनंद। ईश्वर ने किसी को बहुत सुखी और आनंदित बनाया, यानी किसी किसी के जीवन में सुखी सुख और आनंद ही आनंद की गंगा बहती है। कीनिस दुख चिंता और दंदु, तो उसने दूसरी तरफ किसी किसी मनुष्यों के लिए दुख, चिंता और दंदों का निर्माण किया, यानी उनका सारा जीवन दुख और चिंता में ही व्यतीत होता है। कीनिस कोई भिखारी कोई धनी, कीनिस संपत्ति विपत्ति पुनि घनी, कीनिस कोई भिखारी, किसी को भिखारी बना दिया, कोई धनी किसी को धनवान बना दिया, कीनिस संपत्ति किसी को संपत्तिशाली बना दिया, विपत्ति पुनि घनी, और किसी के जीवन में घनी विपत्तियां दे दी। यानी ईश्वर ने एक तरफ भिखारी बनाए तो दूसरी तरफ धनवान मनुष्य बनाए, किसी को बहुत संपत्तिशाली बना दिया तो किसी को कंगाल बनाया, जीवन में विपत्तियां ही विपत्तियां दे दी। अगला दोहा, कीनिस कोई निभरोसी, कीनिस कोई बरियार, छारउ ते सब कीनिस, पुनि कीनिस सब छार। जायसी कहते हैं कीनिस कोई निभरोसी, निभरोसी माने कमजोर, किसी को उस ईश्वर ने कमजोर बनाया। कीनिस कोई बरियार तो किसी को बहुत शक्तिशाली बनाया। छारउ ते सब कीनिसी, छार यानी मिट्टी से सब कुछ बनाया, पुनि कीनिस सब छार, और अंत में सब कुछ मिट्टी कर दिया। यानी ईश्वर ने मिट्टी से ही इस सारी सृष्टि की उत्पत्ति की है और अंत में ये सारी सृष्टि मिट्टी में ही विलीन हो जाती है। इस प्रकार जायसी ने पद्मावत ग्रंथ के प्रारंभ में ईश्वर की वंदना की है और सारी सृष्टि का निर्माण ईश्वर के द्वारा किया गया है, ऐसा जायसी ने इन इस पाठ में चित्रण किया है। विशेष शांत रस, चौपाई और दोहा छंद, अवधि भाषा, वर्णनात्मक शैली। धन्यवाद। अगले वीडियो में पाठ दो। धन्यवाद।